आगे बढ़ते हैं। पश्चिम बंगाल में एनआईए की टीम पर हमले का मामला तूल पकड़ रहा है। बीजेपी और tmc दोनों की पार्टियां इसे भुनाने में लगी हुई हैं और इसी बीच एनआईए ने दुर्भावना के आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया है।
पश्चिम बंगाल के भूपति नगर विस्फोट मामले में जांच करने गई एनआईए पर हमले को लेकर लग रहे आरोपों पर केंद्रीय एजेंसी ने सफाई दी है। एनआईए ने पूरे विवाद को दुर्भाग्यपूर्ण बताते हुए आरोपों को खारिज कर दिया। बयान में कहा गया कि हमारी कार्रवाई प्रामाणिक, वैध और कानूनी रूप से अनिवार्य थी, क्योंकि ये बमों के निर्माण से संबंधित जघन्य अपराध की चल रही जांच का हिस्सा था। इसी सिलसिले में पूर्व मेदिनीपुर जिले के भूपति नगर में छापेमारी की थी और सभी कानूनी प्रक्रियाओं का पालन करने के बाद गिरफ्तारियां की गईं। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamta banerjee ने दावा किया था कि रात के अंधेरे में एनआईए की टीम ने महिलाओं पर हमला किया था। इसके बाद विस्फोट के मामले में गिरफ्तार tmc नेता की पत्नी की शिकायत के आधार पर पुलिस ने एनआईए अधिकारियों के खिलाफ यौन उत्पीड़न और छेड़छाड़ का मामला दर्ज किया है। इस पर एनआईए ने बयान जारी किया है। वहीं इस मामले में दो tmc नेताओं की गिरफ्तारी को लेकर tmc महासचिव अभिषेक बनर्जी ने बीजेपी और एनआईए के बीच गठजोड़ का आरोप लगाया।